सुप्रभाद बच्चों आशा करते हूँ आप सब कुशल होंगे शुरेक्षित होंगे और घर पर होंगे तो अभी आपको रिंजिम बुक निकालनी है पहली कक्षा के दी हिंदी की पाठी पुस्तक ये निकालनी है और हम आजाएंगे पाठ नमबर ग्यारा पर कविता का नाम है कविता की सिशक है पतंग कविता का सिशक है पतंग उढा है कभी अपने कैसे उरती है पतंदोड हम खिचते हैं और उपर ऊसमान में जितना ढ़िल छोड़ेंगे दोड़ी को धागे को इतना भील छोड़ेंगे उतना ही पतंग उपर जाएगा अवाज करके सर कसर उपर उठती है ना तो हम यह कभीता शिफेंगे अपने साथ बूलिए आप मेरे सद बोलेंगे सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग इसको काटा उसको काटा खूब लगाया सेर सपाटा पतंग जब बहुत सारे पतंग असमान में ऊरुते हैं तो पतंगों में अपसमें पतंगें लड़ते हैं और एक दूसरे की दौरी को काटने के कोशिश करतें जो पतंग कड़ जाती है वो नीचे गिर जाते है तो लोग उसको बचे या बड़े लोग उसको उठा लेते हैं लुट जाती है पतंग अरे मैं उड़ा रही हूँ मेरी पतंग अगर दोई किसी रे काट दी तो मेरी पतंग तो लुट जाएगी है ना तो मैं क्या बोलूँगी तब अरे मेरी पतंग कट गई और लुट गई सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग इसको काटा उसको काटा खूब लगाया से सपाटा जब लड़ने में जुटी पतंग और कट गई अरे कट गई लुटी पतंग सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग सर, once again, repeat with me, मेरे साथ आपस बोलेगा, सर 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 उड़ी पतंग, फर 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 उड़ी पतंग, इसको काटा, उसको काटा, खूब लगाया सेर सपाटा, जब लड़ने में जुटी पतंग, अरे कट गई, लुटी पतंग, सर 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 उड़ी पतंग, फर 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 उड़ी आगे प्रिष्ठ नमबर 77 पर पतंग के चित्र बनाएं यहाँ पर पतंग की चित्र आपको बनानी है यह बाद में बैक कैमरे में लिखके आपको दिखा रही हूँ एप कविता बनाई है यहाँ पर कविता की चाल लायन की पंगती एक आपको बनानी है पहली लायन बनी हुई है सरसर उड़ी पतंग घंटी बोली तन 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 तीन जगा खाली है तन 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 घंटी बोली घंटी केसे बोलती है तन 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 आवाज करती है ना घंटी बोली तन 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 उड़ता कपड़ा फर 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 चूड़ी बोली खन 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 चूड़ी बोली खन-खन-खन नेक्स्ट बेज सोचो अली को तुम पतं के साथ सेर सपाटे पर गई वहाँ तुमने क्या-क्या देखा अगर सोचे हम भी पतं हो गए हम भी पतं के साथ आसमान में कभी पक्षी को देखते हैं तो ऐसे हम भी अगर पक्षी होते तो आसमान में उड़ते अभी पतं भी आसमान में उड़ रहा है तो हम भी ऐसे अपने आपको सोच सकते हैं हम भी काश पतं होते और आसमान में ऐसे उड़ते तो भगवाने विश हमारी जो आशाती वो कमना पूरी कर दी मैं हम भी सोचे के आस्मान में पतंगे साथ उड़ रहे अगर हम पतंग होते हम आस्मान में उड़ते हुए क्या क्या देखते नीला आकाश बादल रंग भी रंगे पतंगे और उड़ते पक्षी अधी पतंग काटकर कहां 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 गिर सकती है मैदान में पतंगर कट गई तो कहां कहां गिर सकती है कागस के कागस से कुत्ता बना बनाओ ठीक है यहां ते हमें क्राबप़ ले लेंगे यह हमनें कागस ले लिए है कागस के कुत्ती की फेसमें बनानी है इस दो कॉर्नर पो कि civ कॉर्णर को आप पकड़ेंगे यसे और दोनों深 twin कर देंगे बिल्कुल बीचों बीच ये फोल्ड आना चाहिए ठीक है और यहां पर फिंगर रखेंगे एक फोल्ड अभी कान बनाने के लिए गुद्दे की कान बनाने के लिए एक फोल्ड यहां से करेंगे एक फोल्ड यहां से करेंगे यहां से करेंगे और आपके बूक में देखें ड्रॉख किया हुआ है दो आखें नाख फेस आप ड्रॉख करेंगे बन जाएंगी खुटी की कहती है अब खेंगे सुहानी कहती है अब खेल का समय खेल का समय प्रिष्ठ नमबर 79 एक से शुरू करें देखें यहां पर हिंदी की गींती है एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा तेरा चौदा पंदा सोला सत्रा अठरा उन्निस बीस एकिस बाइस तेईस चोवीस तक यहां पर जिस स्टेप में आएंगे जो करने के लिए बच्चे बहुत कुछ बच्चे खटा एक खटे हो जाएंगे और जो इंस्ट्रक्शन है जो लिखे गए है जिस बॉक्स में आप अब डाइस ले लेंगे डाइस लेके अब डाइस को डाउड डालेंगे अपने जो नंबर आएंगे उस नंबर पर आपको जाना है और उस नंबर पर जो है जो लिखा हुआ है वो आपको करना है अम मानिये मेक से शुरू कर रहें ठीक है डाइस जाले एक नंबर आया तो हम एक कदम आगे जाएंगे यहां पर जो एक कदम आगे जाने वाले हैं वहां पर क्या लिखे हैं वही एक्टिविटी हम करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे मचली पर कविता सुनाओ, नाव में जाओ, ठीक है, सुचे, इमेजिन करना है कि हम नाव में बेढ़ेंगे, और मचली पर कविता, मचली की कविता तो आपको आती है, मचली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ तो डर जाएगी, बहां निकालो तो मर जाएग ठीक है नाव में जाओ यहां पे नाव चल रही है यहां पे जा सकते हैं सिक नंबर सिक्स पे ठीक है नंबर सिक्स पे पहुच जाएंगे यह अगर तविता बोल देंगे तो कि त्रीवर में कुछ नहीं है फाइव में कह से शुरू होने वाले पाच बच्चों के नाम बताओ और पतंग उड़ाओ पतंग उड़ाने के लिए अगर पाच बच्चों के कह से नाम आप बोल सकते हो तो आप सीध्य बहुत जाओगे 15 पे जाके पतंग उड़ा सकते हो 15 में देखिए पंद्रा में पतंग है वहाँ पे पतंग उड़ाने के लिए उहाँ जा सकते हैं कुनाल कार्टिका कृतिका कॉलिता करन मैंने तो बोल दे मैं पतंग उड़ाने के लिए 15 तक जा सकते हूं 6 पे कुछ नहीं है 7 म में शुरू होने वाला कोई गाना सुना पगड़ी पहने यह पगड़ी 17 पे है अगर आपने म से शुरू होने वाली कोई गाना सुना दिया तो आप 16 पे जा सकते हैं नहीं सारी 13 पे है 13 पे है 13 में आप जा सकते ठीक है और आपको अब सिधर 13 में जाके पगड़ी पेंड़ सकते हैं अगर नौव वाला गाना आपने सुना दिया तो फिर साथ आठ में कुछ नहीं है नौ में तो नाओं पर पहुझ गए पहले दस में कुछने 11 में कुछने 12 में हैं 20 की गिंती पूरी होने से पहले बाहर से एक पत्थर लेकर आओ और आम खाओ 20 की गिंती गिनिये सब बच्चे गिनेंगे और उससे पूरे होने से पहले अगर आपने बाहर से पत्थर लेकर तो आप सिद्धा आम के लिए कौन से नंबर पर जा सकते हैं 19 नंबर पर तो बाद 13 पर कुछ नहीं है तेरा पर पगड़ी है पगड़ी तो पहली पहली चौदा में कुछ नहीं है पंधा पतं भी उड़ाने के लिए कौन आये थे जो कर से नाम बोले हैं वो पतं उड़ाने के लिए आ गए है 16 पर कुछ नहीं सोला में कुछ नहीं है 17 में आ से शुरू होने वाली चार चीजों के नाम बताओ और जूला जूलो अगर 17 पर अपने आ से शुरू होने वाले चार चीजों के नाम बता दिये तो 20 पर आप जा सकते हैं तो जैसे आम आग आज अंब्रूद के तत्रा ठापे कुछ नहीं है 19 पर आम 17 में जो जवाब दे दिये हूं 19 पर पहले क्याम खा लिए कुछ नहीं है ठीक है 20 पर जूला जूलने के लिए आ गये थे जिनोंने जूला जूलने के लिए जो आ आ का अर से शुरू होने वाली चार चीजों के नाम बताए वह जूला जूलने के लिए आ गये और 12 वाले जो पर 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 22 में भी किसने आइस क्रीम खाया आइस क्रीम आइस क्रीम अभी तक किसने नहीं खाया क्या फिट देश पे जल्दे जल्दे चार बार बोलो कच्चा पापड पकापड और आगे बढ़ो कच्चा पापड पकापड पकापड चार बार सकसुली बोल लिए तो परेज जित गई तो यह गेम जो खेल है यही पे समप्त होते हैं मैं आगे बैक केमरे में लेके आपकी जो जो आंसा लिखना बाकी है वो मैं लिखा देती हूं ठीक है एक पर फिर से हम कविता को पड़ेंगे और फिर लेसन आगे कम्पिट करेंगे यह रही पेज नमबर सिक्स्टी पतंग पाट नमबर ग्यारा पतंग सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग इसको काटा उसको काटा खूब लगाया सैस पाटा अब लड़ने में जुटी पतंग अरे कट गई लुटी पतंग सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग देखिए पतंग को कैसे धागे की मदद से दोरी की मदद से करने से बांदी जाती है और पतंग को उड़ाई जाती है तो पतंग के उपर आज हमने कविता सिखी कविता का भावर्थ क्या है पतंग कैसे उठते हैं सर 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 फड़ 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 आवाज करके आस्मान में उपर के तरफ उठते जाते हैं पतंग इसको काटा उसको काटा खूब लगाया सहर सप्राटा जब दोरी के सहारे पतंग उपर आस्मान में उठते हैं तब अकेले पतंग तो नहीं उठते बहुत सारे पतंगे आपस उठते हैं तो वो आपस में उलज जाते हैं लड़ जाते हैं दोरिया तो दोरी जब लटी है जो दोरी खिचने वाले हैं वो भी जो लगाते हैं और एक दुसरे के दोरी को काटने के कोशिश करते हैं जिनकी दोरी कट जाती है उनकी पतंग नीचे गिल जाती है तो आगे कभी क्या कह रह अब लड़ने में जुटी पतंग ultramylete खटगई लड़ने में जुट जाती है किसी ना किसी की पतमपम तो कड जाती है एक दो पतंग कर जाएंगे दूसरी वापस लहराने लगें तो जिसकी पतंहदाउं कर जाएगी वह लोग उसको लूट लेंगे सर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर्षर् उड़ता कपड़ा फर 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 चूड़ी बोली खन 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 तुम पतं के साथ सेर सपेटे पर गई तुम तभी पतं के साथ जा सकते हो ना सेर सपेटे पर जब खुद को अब तुम पतं समझो तभी ना जा सकते हो तो हम क्या पतंगे जैसे दोरी बान के उड़ सकते हैं नहीं हम आपने आपको इमेजिन करेंगे यहां पर हम भी पतंग हो गए और पतंग के साथ आस्मान में सेर सपईटे के लिए निकल पड़े हैं वहां तुमने क्या-क्या देखा मैंने आस्मान में उपर ना पतंग के साथ सह सपेटे कर लिए तो हमारी नजर में वहां वहां क्या पड़ी क्या-क्या हमने देखा नीला आकाश नीला आकाश बादल रंग भी रंगी पतंगे उड़ते पक्षी आदी पतंग कटकर कहां कहां गिर सकती है पतंग अगर कट जाती है तो कहां कहां वह आके गिर सक खुले मैदान में गिर सकती है तो मैदान में छट पर बेर पर सड़क पर नदी नालों में गिर सकती है कागस का कुट्टा बनाओ जैसे मैंने पहले ही आपको दिखाया है और यहां पर सारे स्टेप्स है एक स्क्वार शेप का कागस ले लेंगे और उनको बिचो-बिच फोल्ड करेंगे फोल्ड होके यह च्राइंगल का शेप आजाएगा फिर यह दो कॉर्णर के लिए आप फोल्ड कर देंगे ऐसे सामने के तरफ ठीक है देखे ऐसा शेप बन जाएगा फिर आप ड्रॉ कर देजे एक कुट्टे की पेस बन गे फिर हमने यह खेल खेला था ना, यहाँ पे गिंती है, एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौधा, पंद्रा, सोला, सतरा, अठरा, उनिस, बीस, एकिस, बाइस, देईस, चोवीस, जो यह, खेल खेलेंगे, और, जो जीट जाएंगे, वो आगे बढ़ेंगे, ठीक है, डाइस, आप एक, लूडो खेलने की, जो डाइस है, वो ले लेंगे, और, दो, चार बच्चे, एक, खेल सकते हैं, एक से शुरू करेंगे, डाइस चलेंगे, जो, जिनका एक नंबर आएगा, वो, दो नंबर पर जाएं और, नाओ में जाओ, मश्री पर कविता सुनाएंगे, और, नाओ में बैठके, इतने नंबर आओ, अप आगे बढ़ जाएंगे, सिधे, ठीक है, अगर आपने मश्री पर कविता सुना दिये तो, फिर, तीन, चार में जो आया, उनको कुछ नहीं करना है, फिर, पाच में, क कौसे शुरू होने वाले, पाच बच्चों के नाम बताओ, पतंग उडाओ, कौसे शुरू होने वाले, पाच बच्चों के नाम बताओ, बताएंगे, और, पतंग उडाने के लिए, यहाँ पर चले जाएंगे, पिछे में कुछ नहीं करना है, साथ में, मौ में शुरू होन कोई गाना सुनाओ पगड़ी पहने के लिए नंबर 13 पर आ जाए है आज पर खुश नहीं है 9 में तो 9 में बैठ गए 10 में कुश नहीं 11 में 12 में 20 की गिंती पूरा होने से पहले बाहर से पत्थर लेकर आओ और आम खाओ 20 की गिनती पूरा कोई गिनेंगे और दूसरे बचे जो जिनका दावा आया है वो पहर से पथर लेके आएंगे तब तक अगर बचों ने 20 काउंटिंग कर लिए होंगे 20 गिल लिए होंगे तो यह जो पाटिसिपेट पथर लेने काया है वह आर जाएगा तेकिन उससे पहले अ आशे शुरू होने वाली चार चीजों के नाम बताओ और जुला जुलो चार चीजों के नाम बताओ और जुला जुलो चार चीजों के नाम बताओ और जुला जुलो जुलो चार चीजों के नाम बताओ और जुला जुलो चार चीजों के नाम बताओ और जुला जुलो जु चार चीजों के नम बताया जुला जुली अट्रा पे कुछ नहीं है आम खा लिए गए जुला जुले पे आ गए बच्चे पाच बार चुटकी बजाओ और चुटकी का मज़ा लो फिर बाइस पे आइस क्रीम है यह पिगल गया है कोई ने खाया पिगल गया है जल्दी चार ब बोलो कच्चा पापर पक्का पापर और आगे बढ़ो अगर आप यह भी सक्सेस्वूली बोलेते हैं जैसे ही आप 24 तक पहुच जाएंगे और अब जीत जाएंगे हुरे जीत गए तो यह यहां पे आपकी लेशन जो है टेक्सबुक की कम्प्लीट हो जादी है अब जो नो